आज हम तीसरे पाद के चवालीसवें सूत्र के भाष्य का बचा हुआ कुछ अंश अभी पढ़ेंगे। हम लोगों ने परसों की कक्षा में चवालीसवें सूत्र के कुछ भाष्य के भाग को हमने पढ़ा और जाना कि किसी भी पदार्थ की कुछ स्थितियाँ होती हैं, पाँच स्थितियाँ होती हैं। उन पाँच स्थितियों में से पहली है स्थूल, दूसरी है स्वरूप, तीसरी है सूक्ष्म, चौथी है अन्वय, पांचवी है अर्थवत्व। ये पाँचों की पाँचों स्थितियाँ यदि किसी व्यक्ति को ज्ञात हो जाएँ, पता चल जाए, तो भूत जय, पंच महाभूतों पर विजय प्राप्त हो सकती है, यानी उन्हें अपने वश में करके अपने हिसाब से, अपने अनुसार उनका उपयोग किया जा सकता है, जैसा कि आधुनिक विज्ञान कर भी रहा है। ये पाँच क्या है तो हमने पढ़ा था, सबसे पहला सब किसी भी वस्तु, किसी भी पंचमहाभूत की स्थिति होती है स्थूल स्थिति, जिसमें वो इंद्रियों से ग्रहण होता है, हम उसे सुन सकते हैं, देख सकते हैं। उसके बाद दूसरी स्थिति होती है स्वरूप की स्थिति, और स्वरूप की स्थिति का अर्थ है किसी भी वस्तु में दो गुण होते हैं, एक सामान्य और विशेष। तो जो उसका अपना रूप है वो उसका विशेष गुण है, जो उसका अपना है, निजी है। उदाहरण के लिए बताया गया था, जैसे पृथ्वी में बहुत सारे गुण हो सकते हैं, पृथ्वी दिखाई भी दे सकती है, पर दिखाई दे रही है अग्नि तत्व के कारण, पर उसका अपना गुण है कठिनत्व, गंध, ये उसका निजी गुण है, ये उसका निजी रूप है, स्वरूप है। और तीसरी चीज हमने देखी सूक्ष्म। सूक्ष्म क्या होता है? तो ये दरअसल सूक्ष्म अर्थात तन्मात्रा, कोई वस्तु अपने जिस कारण से बनी हुई है उसे उसका सूक्ष्म रूप कहते हैं। क्योंकि पंच महाभूत तन्मात्राओं से बने हैं तो तन्मात्रा ही उनका सूक्ष्म रूप है। पर यह आप किसी भी वस्तु पर लागू कर सकते हैं, कोई वस्तु जिससे बनी है वो उसका सूक्ष्म रूप है। और भाष्य में देखते हैं इस सूक्ष्म रूप के बारे में क्या कहा गया है। सूक्ष्म रूप के बारे में कहते हैं अथ किम एषाम सूक्ष्म रूपम। चौथा वाला अनुच्छेद पढ़िएगा, इस भाष्य का तीन अनुच्छेद छोड़ करके चौथा अनुच्छेद पढ़िएगा। अथ किम एषाम सूक्ष्म रूपम, इनका सूक्ष्म रूप क्या है? तो कहा तन्मात्रम भूत कारणम, तन्मात्रा ही पंच महाभूतों का कारण है, यानी तन्मात्राओं से ही पंच महाभूत बने हैं, इसलिए यही इनका सूक्ष्म रूप है।
किस प्रकार से हैं, क्या गुणवत्ता है इनमें? तो कहा तस्य एको अवयवः परमाणु सामान्य विशेष आत्मा अयुत सिद्धा अवयव भेदानुगतः समुदाय इत्येवं सर्वतन्मात्राणि एतत् तृतीयम। ये जो तीसरी स्थिति है, ये जो सूक्ष्म स्थिति है, इसकी विशेषता ये है, तस्य एको अवयवः परमाणु, वो जो तन्मात्रा है, वो तन्मात्रा दरअसल उस पंच महाभूत का एक परमाणु है, एक अवयव है। तस्य उस पंच महाभूत का एक अवयव है परमाणु, और वो सामान्य विशेष आत्मा, उसमें सामान्य गुण भी हैं और विशेष गुण भी हैं। इसीलिए तो पंच महाभूतों में भी सामान्य और विशेष दोनों गुण आए हैं, क्योंकि उसके एक परमाणु में दोनों गुण हैं, जिससे वो बना है ना तन्मात्रा, वो तन्मात्रा जो है पाँचों गुण वाली है, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध। तो तस्य एकः परमाणु सामान्य विशेषात्मा, उसके एक परमाणु जो कि सामान्य गुणों को भी रखता है और विशेष गुणों को भी रखता है। और कह रहे हैं अयुत सिद्धा अवयव, विशेष बात यह अयुत सिद्धा अवयव भेदानुगत, और वो है कैसा कि अयुत सिद्ध भेद के अंतर्गत आता है। अब ये अयुत सिद्ध भेद क्या होता है, तो पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था किसी भी समूह के दो रूप होते हैं, एक युत सिद्धावयव, एक अयुत सिद्धावयव। युत सिद्धा अवयव उसे कहते हैं जहाँ पर युत अलग अलग दो वस्तुएँ हैं और दोनों अलग अलग स्थिति में एग्जिस्ट करती हैं, उनका अस्तित्व है। वो अलग अलग अपने आप में स्वतंत्र इकाई के रूप में भी पूरी एक वस्तु है। जैसे कहा था वन, अब वन में जो एक एक इकाई है पेड़, वो दूसरे पेड़ पर निर्भर नहीं है कि दूसरा पेड़ कटेगा तो इस पर असर पड़ेगा, नहीं। युत सिद्ध अवयव है वो, यानी सबके सब अलग अलग अस्तित्व में भी रहते हैं। लेकिन एक होता है अयुत सिद्ध अवयव, अगर दूसरा ना हो तो इस पर प्रभाव पड़ेगा, इसकी गुणवत्ता पर प्रभाव पड़ेगा। तो कहा, जैसे हमारे शरीर का उदाहरण दिया था, हमारे शरीर में जो सारे के सारे अवयव हैं वो युत सिद्ध अवयव नहीं है, अयुत सिद्ध अवयव है। एक अंग गया तो दूसरे अंग की आधी सामर्थ्य ले जाएगा, पूरा मिलकर के ही एक शरीर बनता है, एक भी अंग गया तो गुणवत्ता कम। तो ऐसे ही जो तन्मात्राएँ हैं जिनसे पंचमहाभूत बने हैं, वो तन्मात्राएँ अयुत सिद्ध अवयव गुण वाली हैं, यानी कि जिन परमाणुओं से मिलकर के पंचमहाभूत बने हैं वो परमाणु ऐसा नहीं है कि अलग अलग स्वतंत्र अस्तित्व रखते हो ना, क्योंकि पाँच तन्मात्राएँ हैं ना, पृथ्वी, अग्नि, जलवायु, आकाश, पाँचों मिलकर के एक महाभूत बनती है, पाँचों मिलकर के। तो जो एक एक परमाणु है वो अलग अलग स्थिति में एग्जिस्ट नहीं करता, बल्कि यूँ समझिए कि सब मिलकर के एक बनाते हैं। पाँचों तन्मात्राओं ने मिलकर के पहले बनाई पृथ्वी, जिसके लिए वेदांत दर्शन की पंचीकरण प्रक्रिया को लागू कीजिएगा, जल्दी जल्दी समझ में आएगा कि पंचीकरण प्रक्रिया क्या कहती है। एक महाभूत के पाँच हिस्से कर दीजिए, और वो पाँच हिस्से कैसे करेंगे? सबसे पहले दो हिस्से कीजिए, यानी कि 50-50 प्रतिशत के दो भाग कीजिए। अब जो एक 50 प्रतिशत है उसको तो छोड़ दीजिए, जो दूसरा 50 प्रतिशत है उसके फिर चार हिस्से कीजिए। तो यानी कि एक 50 प्रतिशत हो गया और दूसरा 50 के भी चार हिस्से हो गए, क्योंकि तो लगभग लगभग साढ़े बारह साढ़े बारह प्रतिशत हो गया। और वो जो बाकी चार हिस्से हमने किए आधे के, उनको बाकी चारों में बांट दीजिए। बाकी चारों में आधा एक जगह रहेगा, बाकी जो आधा है वो चार हिस्सों में बट के अलग अलग पाँच चार महाभूतों में बट जाएगा। ऐसे ही हर तन्मात्रा के साथ होगा। ऐसे शब्द तन्मात्रा के साथ क्या होगा, पहले आधा हिस्सा होगा, पचास प्रतिशत एक और, और बाकी पचास प्रतिशत में चार भाग जो बाकी चारों में बट जाएँगे। तो इस तरह से पाँचों महाभूतों के जो कण हैं, तन्मात्राएँ हैं, वो बढ़ती कैसे हैं? आधी आधी होती हैं, फिर बाकी आधी के चार भाग हो जाते हैं। और होता क्या है कि ये जो आधी है, इस आधी में बाकी चार के साढ़े बारह साढ़े बारह प्रतिशत हिस्सा आकर के मिलेगा, तो कितना हो गया? पचास प्रतिशत। पचास ये पहले से ही था, पचास बाकी चारों से ले लिया इसने, तो हो गया सौ प्रतिशत। तो इस तरह से ये जो महाभूत है, इसमें मूल गुण तो अपना होता है, पचास प्रतिशत है क्योंकि वो मेजॉरिटी है उसकी, पचास प्रतिशत स्वयं का अंश है और बाकी पचास बाकी चारों का है। तो इसलिए होते पाँचों में पाँचों हैं, लेकिन मुख्य अपने वाला होता है क्योंकि वो पचास प्रतिशत है। इसीलिए कह रहे हैं कि ये जो कुल मिलाकर के संघात बना, ये अयुत सिद्ध अवयव है। यानी कि ऐसा नहीं है कि पेड़ों की तरह हर पेड़ अलग अलग अस्तित्व रखता हो ना, सब कुछ मिलजुल कर घुलकर बना है सब कुछ। जैसे कढ़ी बनती है, छाछ डलती है, बेसन डलता है, उसके बाद तेल डलता है, छौंक लगता है, नमक मिर्च डलती है, अलग अलग निकाल के नहीं दिखा सकते आप उसको कि जी ये छाछ है देखो, ये बेसन है, अलग नहीं निकाल सकते, वो अब एक हो गया है। ऐसे ही जैसे पेड़ को अलग एक एक दिखा सकते हैं अलग अलग, पर शरीर में आप ये नहीं कह सकते कि देखो रक्त निकाल के दिखाऊं सारा का सारा, पता चला शरीर ही समाप्त, सारा रक्त निकाल लिया तो। तो ऐसे ही पंच महाभूत के परमाणु यानी कि तन्मात्राएँ होती हैं। तो उन तन्मात्राओं के बारे में कहा कि वो सामान्य और विशेष दोनों गुण वाली होती हैं।
अयुत सिद्ध अवयव वाली होती और समुदाय इति एवं सर्व तन्मात्राणि एतत् तृतीयम, और इस तरह से सारी तन्मात्राएँ इसी तरह की होती हैं। ये तीसरी स्थिति है किसी वस्तु की। आगे का अथ भूतानाम चतुर्थम रूपम। अब पंच महाभूतों के चौथे रूप को ले लीजिए। चौथा रूप कौन सा है? चौथा रूप है अन्वय रूप। चौथा रूप है अन्वय रूप, और उसके बारे में कहते हैं ख्याति क्रिया स्थितिशीलाः गुणाः। जो प्रकृति के तीन गुण हैं सत्व रजस तमस, वो ख्याति, क्रिया और स्थिति गुण वाले हैं, स्थितिशील वाले हैं। ख्याति माने ज्ञान, उसके बाद क्रिया माने गति और स्थिति माने ठहराव, इन तीन गुण वाले हैं, यानी सत्व रजस और तमस। कहने कार्य स्वभावानुपातिनो अन्वय शब्देन उक्ताः, क्योंकि ये सत्व रजस तमस जिस जो सत्व रजस तमस से बनता है, जो उसका कार्य है, उसके हर कार्य में रहते हैं, ये अनुपाती हैं, ये स्वभाव है इनका कि जिस जो भी सत्व रजस तमस से बनेगा उसमें सत्व रजस तमस के तीनों कण रहेंगे ही रहेंगे। और ऐसा नहीं होता कि जैसे पंच पंचीकरण प्रक्रिया में हमने तन्मात्राओं के रूप में किया कि जी आधा ये ले लिया, बाकी आधे में चार आ गए, ऐसा भी नहीं है। तो कह रहे हैं कि ये जो तीनों के तीनों सत्व रजस तमस हैं, ये जो कुछ भी बनाएँगे उसमें बड़े आराम से स्वाभाविक रूप से रहेंगे। इसी को कहते हैं अनुपाती होना। अनुपाती माने सब में मिला जुला होना, और इसी के लिए एक शब्द का प्रयोग किया अन्वय। अन्वय माने सब में होना, जो भी उससे बना है उसमें वो रहेगा, मतलब जो भी प्रकृति से बना है प्रकृति के तीन कण तीनों के तीनों रहेंगे, इसलिए वो अन्वय हैं, क्योंकि वो सब में अन्वित हैं, जुड़े हुए हैं। आगे कह रहे हैं अन्वय शब्दे न उक्ता, इनको अन्वय शब्द से ऊपर सूत्र में कहा गया है। अथ एषाम पंचमम रूपम अर्थवत्वम, और जो इनका पांचवा रूप अर्थवत्व है वो क्या है? तो कह रहे हैं भोगापवर्गार्थता गुणेशु अन्वयिनी। प्रत्येक गुण, प्रत्येक सत्वरजस तमस में एक विशेष गुणवत्ता है। क्या? अर्थवत्व की गुणवत्ता, निष्प्रयोजन नहीं है। अर्थवत्व माने अर्थवत्व में यानी कि सब प्रयोजन, कोई उद्देश्य होना। सत्वरजस तमस का कोई उद्देश्य है, पंचमहाभूतों का भी कोई उद्देश्य है, निरुद्देश्य नहीं है वो। ऐसे नहीं अपने आप ही हो गए कि किसी का मन किया चलो बना देते हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। प्रकृति का एक उद्देश्य है कि वो इस संसार के जितने भी प्राणी हैं उनको मोक्ष तक ले जा सकती है, मोक्ष तक ले जा सकती है। ये विशेषता है उसमें, और यही उसका अर्थवत्व है, यही उसका प्रयोजन है, यही उसकी सार्थकता है। नहीं तो अगर मान लीजिए आत्माएँ न हो इस संसार में तो ये जितने भी मूल प्रकृति के कण सत्व रजस तमस निरर्थक हो जाएँगे उसी क्षण। इनका होना सार्थक तभी है जब आत्मा भोगने वाला है। आगे कहा, गुणाः तन्मात्र भूत भौतिकेषु इति समर्थम अर्थवत। अब इसी बात को हम लागू करेंगे पंच महाभूतों पर। तो कह रहे हैं गुणाः, गुण जो है वो तन्मात्राओं में होते हैं। गुणों का प्रभाव, सत्व रजस तमस का प्रभाव तन्मात्राओं में होता है। उसी तरह से जिस तरह से प्रकृति का हर कण अपना प्रभाव हर वस्तु में डाल रहा है, उसी तरह से गुणाः तन्मात्र भूत भौतिकेशु इति। जो सत्व रजस तमस हैं वो तन्मात्र, तन्मात्राओं से जो भूत बने हैं और उन भूतों से जो भी भौतिक पदार्थ बना है, गुणा है यानी सत्व रजस तमस कहां कहां तक व्यापक है? कहने तन्मात्र, तन्मात्राओं में व्यापक है। उन तन्मात्राओं से बने महाभूत भूतों में व्यापक है और उन भूतों से बनी भौतिक चीजें, उन भौतिक वस्तुओं में भी ये प्रकृति के तीन कण विद्यमान हैं। इसलिए सर्वम अर्थवत, इसलिए चाहे तन्मात्राएँ हो वो भी अर्थ वाली हैं, सार्थक हैं, उद्देश्य है उनका भी। ऐसे पंच महाभूतों का भी कोई ना कोई उद्देश्य है और उन पंच महाभूतों से जो कुछ बना है, जो हम भौतिक वस्तुएँ कहते हैं, कागज है, प्लास्टिक है, लोहा है, ये सब ये पंच महाभूतों से बना है, तो ये इनको भौतिक कहते हैं इसीलिए, क्योंकि भूतों से बना है। ये भी अर्थवत है, सामर्थ्यवान है और कोई लक्ष्य ले लेकर के इस संसार में है। हर वस्तु का कोई ना कोई उद्देश्य है, हर वस्तु किसी न किसी रूप में सार्थक है। ये है अर्थवत्व होना। तो कुल मिला के हमने पांचों के पांचों देख लिए। सबसे पहली स्थिति देखी जिसमें आता है स्थूल रूप, मोटा मोटा रूप जो हम देखते हैं। फिर आता है स्थूल रूप के बाद में स्वरूप, अपना रूप वस्तु का। फिर आता है सूक्ष्म रूप, किससे वो बनी है। और उसके बाद आता है अन्वय रूप, यानी कि कुल मिला के सब कुछ किससे बना है, प्रकृति से। और पांचवा अर्थवत्व, सप्रयोजनता, कुछ ना कुछ उद्देश्य होना चाहिए, सार्थक होनी चाहिए। आगे इसके पूरे के बारे में लिखते हैं, लिखते हैं तेषु इदानीम भूतेषु पंचसु पंचसु रूपेषु संयमात् तस्य तस्य स्वरूप स्वरूपस्य स्वरूप दर्शनम जयश्च प्रादुर्भवति। कह रहे हैं तेषु उन पंच महाभूतों में, इदानीम अब, पंचसु पंचसु पांचों पांचों में, पृथ्वी में, अग्नि में, जल में, वायु में, आकाश में, पाँचों में ही संयमात संयम करने से, इन पाँचों के पाँचों रूपों में संयम करने से। ध्यान दीजिए, कह रहे हैं पंचसु, पाँचों महाभूतों में, पंचरूपेशु, इनके पाँचों रूपों में, कौन से रूप? स्थूल, स्वरूप, सूक्ष्म और अन्वय, अर्थवत्व। इन पाँचों रूपों में संयमात संयम करने से तस्य तस्य स्वरूपस्य स्वरूप दर्शनम जयश्च प्रादुर्भवति। उनके अपने रूप का दर्शन, वास्तव में वस्तु क्या है, उसका स्वरूप क्या है, इसका दर्शन और साथ साथ जयश्च, उस पर अधिकार भी हो जाता है। क्योंकि जब सब कुछ पता ही चल गया, किस से बनी है वस्तु, कैसे बनी है, क्या गुण है, सभी पता चल गया, तो वस्तु पर नियंत्रण होने में बहुत देर नहीं लगती। तो जय, अपना नियंत्रण भी स्थापित हो, हो जाता है वस्तुओं पर जब इतनी ही जानकारी मिल गई तो। और फिर कह रहे हैं तत्र पंचभूत स्वरूपाणि जित्वा भूत जयी भवति, और जो भी व्यक्ति इन पाँचों के पाँच स्वरूपों को जीत लेता है उसे भूत जयी कहा जाता है, उस योगी को, क्योंकि भूतों पर विजय प्राप्त कर ली है। आगे तज्जयात, तज्जयात्वत, नहीं नहीं ये कुछ और लिखा है, तज्जयात, हाँ, वत्सानुसारिण्य इव गावो अस्य संकल्प अनुविधायिन्यो भूत प्रकृतयो भवन्ति। ये एक उदाहरण दे रहे हैं, दरअसल उदाहरण बड़ा सुंदर है। कह रहे हैं कि जब पंच महाभूतों पर विजय हो जाती है, इन पर नियंत्रण हो जाता है, तो स्थिति क्या बनती है? एक स्थिति तो ये होती है कि बछड़ा अपनी माँ के पीछे पीछे जा रहा है, भूख लगी है तो जाएगा ही ना। लेकिन दूसरी स्थिति होती है कि गाय अपने बछड़े के पीछे पीछे चलने लगती है। क्यों चलने लगती है गाय अपने बछड़े के पीछे पीछे? क्योंकि गाय को बछड़े से प्रेम है और बछड़े को पता है इस बात का। तो बछड़ा स्वच्छंद होकर घूमता जंगल में, वो माँ की परवाह नहीं करता, क्योंकि उसको पता है माँ मेरे पीछे पीछे आएगी, मुझे माँ के पास जाने की आवश्यकता ही नहीं है, वो तो तब जाना पड़ेगा जब मैं भूखा होऊँगा। क्योंकि माँ की कमजोरी है कि माँ उसकी सुरक्षा करेगी ही करेगी। माँ की कमजोरी है कि माँ उसे समय पिलने पर आ, मिलने पर दूध पिलाने के समय उसके सामने उपस्थित रहेगी। उसे प्रेम है, गाय को प्रेम है। तो जिस तरह वत्सानुसारिण्य गावह, अपने बछड़ों के पीछे पीछे चलने वाली गाय होती हैं, उसी तरह से जो इंद्रियाँ हैं, जो पंचमहाभूत हैं, वैसे तो उन्हें शरीर के साथ साथ चलना चाहिए, क्योंकि हमारा शरीर भी तो पंचमहाभूत से बना है, तो हमारे शरीर के साथ साथ होना चाहिए उनको। लेकिन बाद में उल्टा हो जाता है, बाद में यह उल्टा हो जाता है कि योगी, जैसे कहा था ना, अमोघास्य वाक भवती, योगी जो बोलता है वो पूरा हो जाता है।
यानी प्रकृति उसके अनुसार चलने लगती है। उतनी तपस्या वो कर चुका होता है जीवन में, इतनी साधना कर चुका होता है कि प्रकृति उसके अनुसार चल रही होती है। इसी तरह से जो पंच महाभूत हैं वो उस योगी के अनुसार होते हैं, यानी कि योगी व्यक्ति इतना सामर्थ्य जुटा लेता है कि वो इतना सही सही जान लेता है परिस्थितियों को कि वो प्रकृति पर विजय ही प्राप्त कर लेता है, प्रकृति से जैसा चाहे वैसा उपयोग ले सकता है और प्रकृति उसके हिसाब से चलती। जैसे आजकल पंखे, आपने स्विच दबाया, आपके हिसाब से पंखा चलता है, हवा कितनी तेज चलेगी आप तय करते हैं। हालाँकि पर्यावरण के लिए बड़ी बुरी चीज है, पर एसी कितना तापमान होगा ये आप तय करते हैं, कोई और तय नहीं करता। तो ऐसा लगता है कि मानो पंचमहाभूत हमारी सेवा में खड़े हो गए हैं। इसी के लिए कह रहे हैं कि जैसे वत्स अनुसारिण्य, वत्स के पीछे पीछे, बछड़े के पीछे पीछे चलने वाली गाय होती है, उसी तरह से पंच महाभूत योगी के पीछे पीछे चलने लगते हैं। और कैसे संकल्पानुविधायिन्यो भूत प्रकृतयो भवंती, क्योंकि पंचमहाभूतों का जो स्वभाव होता है वो अपने हिसाब से कभी नहीं चलते, वो अपने अनुसार से कभी चलते ही नहीं, उनमें बुद्धि नहीं है, कॉन्शियसनेस नहीं है, समझ नहीं है, कुछ भी तो नहीं है उनमें, चेतनता नहीं है, तो फिर वो चलते कैसे हैं? तो कह रहे हैं संकल्प अनुविधायिन्य, वो केवल संकल्प मात्र से चलते हैं। हमें ऐसा नहीं करना पड़ता कि भाई अब मैं ये करूँगा, हमारा स्वाभाविक मन भी तो होता है, अब मैं सोऊँगा, अब मैं जागूँगा, अब मैं पढ़ूँगा, अब मैं नहीं पढ़ूँगा, अब मैं व्यायाम करूँगा, अब नहीं करूँगा, अब हवन में जाऊँगा, अब नहीं जाऊँगा, ये सारे, अब खाना खाऊँगा नहीं खाऊँगा, ये सब कुछ संकल्प से हो रहा है। और पंच महाभूतों का स्वभाव ही है, प्रकृति का स्वभाव ही है, किसी ने संकल्प कर लिया उसके अनुसार चलना, वो अपने अनुसार कभी नहीं चलती प्रकृति। क्यों नहीं चलती? क्योंकि चेतन नहीं है। इसलिए कह रहे हैं आगे कि संकल्प अनुविधायिन्यो भूत प्रकृति भवंती। भूत की प्रकृति पंच महाभूतों का स्वभाव ही है कि अगर एक बार मनुष्य, अगर एक बार मानव संकल्प कर ले तो पूरी, जिसको कहते हैं ना कायनात, उसके लिए काम करने लग जाती है। तो समस्त सृष्टि उस योगी के लिए, उसके संकल्पों के लिए कार्य करने लग जाती है, यद्यपि नियमों में रहकर करती है पर करती। ये हुआ चवालीसवां सूत्र। अब पैंतालीसवें सूत्र पर आते हैं। पैंतालीसवां सूत्र कहता है, योगी व्यक्ति को अगर काय रूपी शरीर की संपत्ति मिल जाए, शरीर की संपत्ति क्या होती है? शरीर की संपत्ति दरअसल यूँ समझिए कि इन्होंने अणिमा आदि कुछ सिद्धियाँ बताई हैं सूत्र में। अणिमा माने छोटा हो जाना, और इन सिद्धियों को अगर देखें तो कह रहे हैं अणिमा की सिद्धि मिल जाती है, लघिमा की सिद्धि मिल जाती है, महिमा की सिद्धि मिल जाती है, प्राप्ति रूपी सिद्धि मिल जाती है, प्राकाम्य रूपी सिद्धि मिल जाती है, वशित्व मिल जाती है और ईशितृत्व सिद्धि मिल जाती है। तो कितनी सिद्धियाँ हो गई? ये सात सिद्धियाँ हो चुकी हैं। पहली अणिमा, दूसरी लघिमा, तीसरी महिमा, चौथी प्राप्ति, पांचवी प्राकाम्य, छठी वशित्व और सातवीं ईशितृत्व। अब ये कैसी सिद्धियाँ होती हैं? तो कह रहे हैं ये ये शरीर से संबंधित सिद्धियाँ हैं। काय संपत्ति, ये शरीर की संपत्ति है, शरीर की योग्यता है। धर्म बिल्कुल भी बाधा नहीं डालते हमारे किसी भी कार्य में। अभी तो बाधा डाल रहे हैं ना, अभी तो जैसे कहते हैं ना कि आत्मा को शस्त्र काट नहीं सकता, शरीर को तो काट सकता है। आत्मा को पानी भिगो नहीं सकता, शरीर को तो भिगो सकता है। यानी हमारे शरीर में जगह जगह पर धर्म बाधा डाल रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं कि अगर ये शरीर की संपत्तियाँ मिल जाती हैं, अणिमा, लघिमा, महिमा आदि सिद्धियाँ, तो अनभिघात, अनभिघात मतलब आप कोई बाधा नहीं डालेंगे, अब निर्बाध हो जाएँगे आप। न तो पृथ्वी बाधा डालेगी, न जल बाधा डालेगा, न हवा बाधा डालेगी, न आकाश बाधा डालेगा, कोई बाधा नहीं डालेगा। कैसे वो आगे पढ़ेंगे, अभी बताएँगे व्यास जी कि धर्म को, धर्मों का अनभिघात कैसे हो जाता है, धर्म बाधा कैसे नहीं डालते, धर्म रुकावट क्यों नहीं डालते फिर योगी व्यक्ति के आगे। तो कह रहे हैं वेदव्यास जी, कह रहे हैं तत्र अणिमो, तत्र अणिमो भवति अणु। अणिमा एक सिद्धि होती है तो उससे व्यक्ति अणु हो जाता है, सूक्ष्म हो जाता है। शरीर, ये अंतःकरण की बात नहीं है, क्योंकि लिखा है काय संपत्ति, ये शरीर की संपत्तियाँ हैं, ये नियम सारे शरीर पर लागू होंगे। और धर्मों का जो अनभिघात होगा, यानी धर्म जो हमें, जो पृथ्वी के धर्म है, जल के धर्म है, वो हमें जो बाधा नहीं डालेंगे, वो भी शारीरिक रूप से है, मानसिक रूप से नहीं, अंतःकरण के रूप में नहीं। तो कह रहे हैं अणिमो भवति अणु, अणिमा की सिद्धि मिल जाए तो व्यक्ति अणु स्वरूप छोटा हो जाता है। लघिमा भवति लघु, लघिमा नाम की सिद्धि मिल जाए तो लघु हो जाता है। अब ये अणु और लघु में अंतर क्या है? अणु का मतलब है सूक्ष्म हो जाना, भले ही शरीर उतना का उतना ही है पर शक्ति सूक्ष्म हो जाना, और लघु, लघिमा का मतलब है छोटा हो जाना, शरीर का आकार में छोटा हो जाना। फिर आगे कह रहे महिमा महान भवती, महिमा नाम की सिद्धि मिल जाए तो व्यक्ति महान बड़ा हो जाता है, शरीर बड़ा हो जाता है। एक और सिद्धि होती है जिसका नाम है प्राप्ति सिद्धि। अब उससे होता क्या है, अंगुल्य अग्रेण, अंगुली अग्रेण अपि स्पृशति चंद्रमसम, अंगुली के अगले वाले भाग से, अंगुली अग्रेण स्पृशति चंद्रमसम, अंगुली के अगले वाले भाग से चंद्रमा को छू लेता है। हालाँकि बात बड़ी अजीब सी लगती है कि अंगुली के अग्र भाग से कोई चंद्रमा कैसे छू सकता है, पर सिद्धि तो ऐसी ही बताई गई है। और ये सिद्धि स्पष्ट लिखा है कि मानसिक भी नहीं है, ये तो टोटली कुल मिला के काय संपत्ति यानी कि शारीरिक की सिद्धि है। आगे कह रहे हैं एक प्राकाम्य नाम की, प्राकाम्य नाम की सिद्धि होती है, वो क्या होती है? तो कह रहे हैं इच्छान अभिघात, यानी इच्छाओं का अनभिघात हो जाता है। जो इच्छा हो वो मिल जाता है, इच्छाएं कभी रुकती नहीं, जो चाहे वो मिलता है। जैसे मैंने बताया था ना, उसका मन कर रहा है भूमि में तैरना है तो तैरने लगता है। अब इच्छा है भूमि में तैरने का, पृथ्वी में तैरने का, तो तैर लेता है, डूबता नहीं है। और उसी तरह से जैसे पानी में डूब जाते हैं तो डूबने का मन करे तो डुबकी भी लगा लेता है, किसमें? पृथ्वी में। है बात बड़ी अजीब सी, पर वेदव्यास जी यही कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं देखो, पढ़ते हैं इसको। वेदव्यास जी कह रहे हैं कि भूमौ उन्मज्जति निमज्जति यथा उदके। भूमि में उन्मज्जति तैरता है और निमज्जति डुबकी लगा लेता है, यथा उदके जैसे पानी में। अब उसका मन है कि उसे पृथ्वी में डुबकी लगानी है, तैरना है, तो तैर लेता है, डुबकी लगा लेता है, बिल्कुल पानी की तरह। ये योग्यता मिल जाती है। अगली सिद्धि है वशित्व सिद्धि। और वशित्व सिद्धि में क्या होता है? भूत भौतिकेषु वशी भवति अवश्यश्च अन्येषाम। भूतों पर और भूत से बनी हुई वस्तुएं यानी कि भौतिक वस्तुओं पर, तो पंचमहाभूतों पर और भौतिक वस्तुओं पर व्यक्ति वशी हो जाता है, नियंत्रण करने वाला हो जाता है। और भवती अवश्य, और वो स्वयं अवश्य हो जाता है औरों के लिए। कोई दूसरे उसे नियंत्रण में नहीं कर सकते, पर वो बाकियों को नियंत्रण में कर सकता है। बाकी पदार्थ उसे नियंत्रण में नहीं कर सकते, कोई उसे रस्सी से बांधना चाहे नहीं बांध पाएगा, दीवार से रोकना चाहे नहीं रोक पाएगा। वो तो अवश्य हो जाता है, वश में नहीं आएगा किसी से, लेकिन स्वयं वशी भी बन जाता है, दूसरों को वश में जरूर कर लेगा। ये एक अलग सिद्धि होती है, इस सिद्धि का नाम ही है वशित्व। स्वयं तो दूसरों को वश में करेगा पर किसी के वश में नहीं आएगा, किसी के जाल में स्वयं नहीं आएगा। आगे क्या है? ईशितृत्वम। अगली जो सिद्धि है वो है ईशितृत्व। ईशितृत्व कहते हैं ईश्वर होने को, और ईश्वर का मतलब है मालिक होने को, स्वामी होने को। तो एक स्वामी पने की सिद्धि मिलती है। क्या सिद्धि मिलती है? कह रहे हैं तेषाम प्रभव अप्यय व्यूहान व्यूहानाम ईष्टे, कि दो चीजें होती हैं, प्रभव और आप्यय। अब ये प्रभव और आप्यय क्या होता है? प्रभव कहते हैं उत्पन्न होना और अप्यय कहते हैं समाप्त होना, अप्यय कहते हैं नष्ट होना। कि तेषाम प्रभव अप्यय व्यूहानाम,
देव।
प्रकृति के जो व्यूह है, संरचना है, उस प्रकृति की संरचना को, व्यूह को प्रभव और अप्यय बना भी देता और बिगाड़ भी देता।
देव।
योगी व्यक्ति इस प्रकृति की, जिसे ईशितृत्व नाम की सिद्धि मिल गई, ईशितृत्व माने मालिकपने की सिद्धि मिल गई है। ईश्वर कहते ही मालिक को है, स्वामी को है। अगर किसी को स्वामी नामक योग्यता मिल गई तो वो कह रहे हैं प्रकृति के जो संघात है, व्यूह है, संरचना है, कॉम्बिनेशन है, उस कॉम्बिनेशन को प्रभव और अप्यय, बनाना और बिगाड़ना वो दोनों कर सकता है। आप सोच रहे होंगे प्रकृति के संघात में, प्रकृति की संरचना में क्या कोई बदलाव कर सकता है? हमने तो पढ़ा है न त्वदेतानन्यो विश्वाजातानी परिताप भुव, आपके भिन्न दूसरा कोई उन इन जड़ चेतनादिकों को नहीं तिरस्कार करता है। अर्थात आप सर्वोपरि हैं, आप मालिक हैं, आपके बिना दूसरा कोई प्रकृति के इस नियम को नहीं तोड़ सकता, नहीं बिगाड़ सकता। पर सूत्र कहता है, भाष्य कहता है कि अगर यदि ईशितृत्व नाम की सिद्धि मिलती है तो प्रकृति के व्यूह को प्रभव, बनाना और बिगाड़ना दोनों कर सकता है योगी। अब आप कह रहे हैं क्या योगी प्रकृति को बिगाड़ सकता है? नहीं। संरचना को बिगाड़ सकता है? नहीं। तो फिर सूत्र में क्यों लिखा है? आगे इसका उत्तर मिल जाएगा अपने आप। आगे वेदव्यास जी स्वयं कहेंगे, स्वयं कहेंगे वेदव्यास जी कि यद्यपि योगी व्यक्ति, क्षमा कीजिए, ये सुबह सुबह छींके शुरू हो जाती हैं कभी कभी, क्षमा कीजिएगा आपको कक्षा में थोड़ी सी बाधा हुई, वो अपने आप प्रारंभ हो जाता है, थोड़ा सा रोग समझ लीजिए, क्षमा कीजिए। कक्षा प्रारंभ करते हैं आगे पुनः। ये भी प्रकृति है एक तरह से जो हमारे वश में नहीं है। खैर, तो कह रहे हैं प्रकृति को वश में योगी कर सकता है अगर उसे ईशितृत्व नाम की सिद्धि मिल गई, पर क्या वो कर लेता है? क्या क्या वो बिगाड़ देता है प्रकृति को? तो कह रहे हैं नहीं बिगाड़ पाता। क्यों नहीं बिगाड़ पाता? तो अंतिम अंतिम में पंक्ति आएगी एक, और उस पंक्ति में लिखा होगा, वेदव्यास जी लिखते हैं, यद्यपि योगी व्यक्ति इस संघात को बना और बिगाड़ सकता है, कॉम्बिनेशन को प्रकृति के, पर नहीं बिगाड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर एक और मालिक बैठा है, इसलिए नहीं बिगाड़ पाएगा। इसे यूँ समझ लीजिए कि जैसे मुख्यमंत्री के जो पीए होता है उसको अधिकार होता है कि वो किसी का तबादला, ट्रांसफर कहीं और कर दे, पर वो क्या अपनी मर्जी से कर सकता है? नहीं, अनुमति लेनी होती है मुख्यमंत्री की। हालाँकि मुख्यमंत्री ने उसे अधिकार दिए हुए हैं, उसके हस्ताक्षर से हो जाता है सब कुछ, लेकिन फिर भी अनुमति आवश्यक है क्योंकि उसके ऊपर भी एक मालिक बैठा हुआ है। तो ऐसे ही भले ही आत्मा को, योगी को यह सामर्थ्य मिल जाए कि वो बना बिगाड़ सकता है, फिर भी वो नहीं बनाएगा और नहीं बिगाड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर एक और मालिक बैठा हुआ है। जिस दिन उसने थोड़ा भी हस्तक्षेप करना शुरू किया, उस दिन वो सीधे सिद्धियों से नीचे एक सामान्य मनुष्य की श्रेणी में आ जाएगा। तो होते हुए भी योग्यता, उनका उपयोग योगी व्यक्ति नहीं करता, योग्यता होते हुए भी। ठीक वैसे ही जैसे मैंने अभी उदाहरण दिया कि प्रशासन में हस्तक्षेप का अधिकार होते हुए भी कुछ लोग हस्तक्षेप नहीं कर सकते, क्योंकि उनके ऊपर भी एक स्वामी बैठा हुआ है, उनकी अनुमति से ही सब कुछ होगा। आगे तो कह रहे हैं, यत्र काम अवसायित्वम सत्य संकल्पता यथा संकल्प तथा भूत प्रकृति नाम अवस्थानम, कि जैसा जैसा योगी चाहता है, यत्र काम अवसायित्वम सत्य संकल्पता, अर्थात एक और सिद्धि मिलती है, यत्र काम अवसायित्वम। अब ये क्या सिद्धि होती है? तो कह रहे हैं सत्य संकल्पता। जैसा योगी संकल्प करता है, भूत प्रकृति नाम अवस्थानम, वैसे ही प्रकृति स्थित रहती। मतलब योगी व्यक्ति ने चाह लिया कि भाई ये कामना मेरी यहाँ से पूरी हो जाए, तो प्रकृति नहीं बदलती, पर प्रकृति उसके लिए सब सुविधाएँ उपलब्ध करवा देती है तब। यानी अगर उसको लग रहा है कि उसे तो गर्मी चाहिए, तो प्रकृति से उसे गर्मी मिलने लगती है। उसे तो ठंडक चाहिए तो प्रकृति से उसे ठंडक मिलने लगती है। कह रहे हैं यत्र काम, जहाँ कामना होगी, जैसी कामना होगी, अवसायित्वम, प्रकृति सारी की सारी सुविधाएँ उपलब्ध करवा देगी। अवसायित्वम, लो जी ये आवश्यकता थी, हो गया। इसे यूँ भी समझिए कि जैसे आज हमने एसी लगाया हुआ है, सर्दी चाहिए सर्दी आ जाती है, थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाते हैं गर्मी आ जाती है। यानी प्रकृति को हमने इस रूप में तो कम से कम तापमान के रूप में तो वश में कर ही लिया है, क्योंकि जहाँ जहाँ हमारी कामना होती है, जैसी कामना होती है वैसी वैसी प्रकृति अपने आप को बदल लेती है। तो ऐसा नहीं कि प्रकृति चाह करके बदल रही है, नहीं, वो रिमोट हमारे हाथ में होता है। हम वश कर लेते हैं प्रकृति पर, नियंत्रण कर लेते हैं। कब? जब हम प्रकृति की चार स्थितियों को जान लेते हैं। कौन सी स्थितियों को? स्थूल, सूक्ष्म, स्वरूप, अन्वय और जो अर्थवत्व, इनको जानने से ही ये सब आता है।
तो कहते हैं आगे, न च शक्तो अपि पदार्थ विपर्यासम करोति। ध्यान दीजिएगा, ये पंक्ति लिखी हुई, न च शक्तो अपि, समर्थ होते हुए भी, उसमें सामर्थ्य है कि वो प्रकृति को इधर से उधर कर सकता है, बदल सकता है। यानी कि ऋषि व्यक्ति चाहे तो एसी बना सकता है, वो तापमान नीचे और ऊपर ले जा सकता है। योगी व्यक्ति चाहे तो तेल निकाल करके नीचे से और प्रदूषण कर सकता है, घनघोर प्रदूषण। वो परमाणु बम बना सकता है, पर वो नहीं बनाता। क्यों नहीं बनाता? क्योंकि एसी बनाने का मतलब है प्रकृति के संतुलन को बिगाड़ना, उससे पदार्थों का विपर्यास हो जाएगा। विपर्यास का मतलब है प्राकृतिक संतुलन बिगड़ेगा। प्राकृतिक संतुलन बिगड़ेगा तो फिर हम कुछ भी कर लें, इसे फिर संतुलित करने में हमें बहुत बल लगाना पड़ेगा, बहुत बल लगाना पड़ेगा। तो दरअसल प्रकृति में छेड़छाड़ करने का मतलब है, जैसे कि बताया ना कि अपने हिसाब से प्रकृति चला लेता है वो। <clears throat> प्रकृति उसे जब चाहे उसकी कामनाएँ पूरी कर देती है। सर्दी, गर्मी, अच्छा बुरा, सही गलत, वर्षा, सूखा सब होने लगता है। पर क्या योगी व्यक्ति ऐसा करता है? फिर भी बदलाव करता है? तो कह रहे नहीं करता। क्यों? इसलिए नहीं करता, कस्मात, आगे लिखा इसका उत्तर, कस्मात क्यों नहीं करता? क्योंकि अन्यस्य यत्र कामावसायिनः पूर्व सिद्धस्य तथा भूतेषु संकल्पात इति। क्योंकि अन्यस्य कोई दूसरा भी है, अन्य जिसके पास यत्र कामावसायिनः पूर्व सिद्धस्य, जिसके पास यत्र कामावसाई नाम की ये जो सिद्धि है कि जहाँ जहाँ जैसा चाहे वैसा हो जाए, ये हमसे पहले ही किसी के पास है, और वो कौन है? वो है ईश्वर, परमात्मा। उसके पास ये सिद्धि, ये योग्यता, ये अधिकार पहले से ही है कि वो जहाँ चाहे जो चाहे जैसा कर सकता है। इसलिए प्रकृति उसी के हिसाब से चलेगी। ईश्वर हमसे ज्यादा बुद्धिमान है, ईश्वर में हमसे अधिक समझ है चीजों की, तो फिर हम क्यों टांग अड़ाएँगे अपनी? ये ठीक वैसा ही है कि एक बच्चे को बस सीधा है, रसोई में गैस सिलेंडर रखा है, चूल्हा रखा है, चाकू रखा है, सब कुछ रखा है। बच्चे के हाथ भी है, वो पकड़ के काट भी सकता है, दरवाजा खोल, सब कुछ कर सकता है, पर क्या बच्चा करता है? नहीं करता। कर सकता है फिर भी नहीं करता। क्यों? क्योंकि एक और है जिसके पास ये अधिकार है कि क्या करना है। अधिकार मेरे पास भी है, लेकिन क्या मैं सीधे जाके रसोई में कुछ भी गड़बड़ कर लेता हूँ? अब मान लीजिए पति है, प्राचीन काल का पति, जिसे रसोई में कुछ बनाना नहीं आता, तो क्या उसे अधिकार नहीं रसोई में जाके काट पीट करने का? सब कुछ अधिकार है, आटा वाटा लगाने का, पर वो फिर भी नहीं करता, क्योंकि तुमसे बड़ा कोई बैठा हुआ है जिसके पास ये यत्र कामावसाई सिद्धि पहले से है।
जिसे हमसे ज़्यादा समझ है कि कहाँ क्या रखना है, कैसे मिलाना है, कैसे बनाना है, कैसे आग जलानी है, कैसे अच्छा भोजन बनेगा, वो हमसे ज़्यादा समझता है। तो हमारे पास अधिकार होते हुए भी हम छेड़छाड़ नहीं करते। क्यों? पूर्व सिद्धस्य, हमसे पूर्व किसी के पास यह सिद्धि है जो हमसे अधिक समझदार है। तथा भूतेषु संकल्पादिति, ऐसे ही पंच महाभूतों पर संकल्प मात्र से योगी बदलाव कर सकता है पर करता नहीं है। एतानी अष्टौ ऐश्वर्यानी, ये आठ ऐश्वर्य होते हैं शरीर के ऐश्वर्य। अणिमा, मैं दोबारा दोहरा देता हूँ, अणिमा, लघिमा, महिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, वशित्व, ईशितृत्व और यत्र कामावसायित्व। पहले साथ ही गिने थे, यत्र कामावसायित्व आठवां और जोड़ लीजिएगा। अणिमा सूक्ष्म हो जाना, लघिमा छोटा हो जाना, महिमा बड़ा हो जाना। उसके बाद प्राप्ति, यानी कि किसी भी चीज़ को पा लेना, छू लेना, पहुँच जाना, कि पृथ्वी पर खड़े खड़े उंगली के <laughs> अग्रभाग से चंद्रमा को छू लेना असंभव है, हालाँकि ये भी अपने आप में एक <coughs> विचारणीय है। <coughs> आगे कह रहे हैं, प्राप्ति के बाद आती है प्राकाम्य। प्राकाम्य अर्थात जो इच्छा हो वो हो जाना, इच्छाओं का अनभिघात, इच्छाओं में कोई रुकावट नहीं आती, पूरी हो जाती। और उसके बाद आता है वशित्व, पंच महाभूतों पर आ, नहीं, प्राकाम्य की इच्छाओं का अनभिघात, हाँ वशित्व यानी कि पंच महाभूतों पर अपना नियंत्रण हो जाना। उसके बाद ईशितृत्व, मालिक स्वामी बन जाना, लेकिन स्वामी होते हुए भी कुछ ना करना क्योंकि पहले से एक और स्वामी है। और अंतिम है यत्र काम अवसायित्वम, जो जो इच्छा है प्रकृति से वो इच्छा तुरंत पूरी हो जाना। ये आठ प्रकार की सिद्धियाँ, आठ प्रकार की योग्यता, और वेदव्यास जी ने जिनको नाम दिया है ऐश्वर्य, आठ प्रकार के, ये शरीर से संबंधित हमें प्राप्त हो जाते हैं। दो पंक्ति और हैं, जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। किस तरह से होता है ये सब कुछ, तो कह रहे हैं काय संपद वक्ष्यमाणा। और जब हम शरीर की संपत्ति की बात कर रहे हैं तो उसका अर्थ क्या है, तो कह रहे हैं तत्धर्म अनभिघातश्च, प्रकृति के धर्म हमें रोकते नहीं है। कैसे नहीं रोकते? पृथ्वी मूर्त्या न निरुणद्धि योगिना, पृथ्वी मूर्त रूप है, आकार वाली है, पर योगी को रोकती नहीं है। यानी योगी दीवार पार कर लेता है, पृथ्वी में चला जाता है। शरीर आदि क्रिया, शरीर की क्रियाओं को नहीं रोकती है, दीवार के आर पार भी हो जाता है। आगे कह रहे हैं शिलाम अपि अनु अनुविशति, शिला माने पत्थर में भी प्रवेश कर लेता है वो, क्योंकि पृथ्वी ने रोका ही नहीं, रुकावट ही नहीं डाली। पृथ्वी मूर्त है पर रोकती नहीं है, शरीर की क्रियाओं को चलने देती है, पत्थर में भी प्रवेश हो जाता है। पानी स्निग्ध है पर वो न क्लेदयति, क्लेदयति माने गीला नहीं करते। अग्नि गर्म है पर वो जलाती नहीं है। वायु प्रणामी है, बहने वाली है, पर वो बहाती नहीं है साथ में। अनावरणात्मके अपि आकाशे, आकाश जो कि अनावरणात्मक है, जहाँ पर कोई रोक टोक ही नहीं है, वहाँ भी उस आकाश में भी व्यक्ति अपने आप को आवृत कर लेता है, आवरण लगा लेता है, दिखाई नहीं देता। यानी कि आकाश में खड़ा है, कोई नहीं है, खुला है सब कुछ, यानी कोई पर्दा नहीं, कोई कपड़ा नहीं, कुछ नहीं, फिर भी एक योगी व्यक्ति अपने चारों तरफ आवरण उसी आकाश से बना लेता है और अपने आप को दिखाई देने से रोक लेता है। भवति आवृत्त काय, शरीर को ढका हुआ बना लेता है। तो कह रहे हैं सिद्धानाम अपि अदृश्यो भवति, सिद्ध लोग भी उसे नहीं देख पाते, सिद्ध लोगों के लिए भी वो अदृश्य जैसा हो जाता है। तो ये सारी की सारी सिद्धियाँ कि पानी गीला नहीं करता जबकि वो स्निग्ध होता है, अग्नि जलाती नहीं, वायु बहाती नहीं है, पृथ्वी मूर्त रूप है, कठोर है, रोकती नहीं है, आकाश खुलापन है आकाश में, वो कभी आवरण नहीं डालता, पर उससे भी योगी अपने ऊपर आवरण बना लेता है। एक तरह का पैकिंग, मतलब मैं आवरण को क्या कहूँ कि अपने ऊपर कोई एक ढक्कन जैसा बना लेता है, आवरण बना लेता है। पर इतने सारे के होते हुए भी एक विशेष सिद्धि है, भूतों पर जय प्राप्त कर लेना, पंच महाभूतों को अपने हिसाब से चलाना, वशित्व कहा गया है जिसे, पर वो योगी चाहते हुए भी नहीं करता। क्यों? क्योंकि वो ईश्वर के व्यवस्थाओं का उल्लंघन नहीं करता कभी भी। तो ये कुल मिलाकर के पैंतालीसवां सूत्र हमने पढ़ा। ये शरीर संबंधी कुछ सिद्धियाँ बताई गई हैं।